नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताऊंगा flipkart seller के बारे में सब कुछ। तो देखिए, सबसे पहले जैसे ही आप होम पेज पे आएंगे आपको एक वीडियो मिल जाएगा जिसमें लिखा है कि सिंगल लिस्टिंग वगैरह आप कैसे कर सकते हैं। और सबसे बड़ा अपडेट जो मैं यहाँ पे देख रहा हूँ वो देखिए यहाँ पर आ, अगर आप कॉल अरेंज करवाना चाहते हैं कि रिक्वेस्ट कर सकते हैं कॉल के लिए कि आपको कस्टमर सपोर्ट मिल जाए, तो आप देखिए यहाँ पे ऊपर डेट लिख लीजिए। डेट के बाद अब जैसे मैं ये 28 तारीख को मैंने वीडियो शूट किया है तो 29 तारीख को ही कर पाऊंगा, तो आप किसी भी टाइम कर सकते हैं। 10 से 11 मैंने 3 से 4 डाल दिया। रीजन लिख सकते हैं आप यहाँ पर, तो यहाँ पर आप रीजन लिखेंगे तो आपको कॉल बैक आ जाएगा। किसी से पूछने के बजाय आप वेट करिए इनके कॉल का और वो अच्छे से आपको समझाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने मैं क्या लिख रहा हूँ, लिस्टिंग में मुझे प्रॉब्लम आ रही है तो उसके लिए मैंने कर दिया है। और ये देखिए राइट हैंड साइड में पॉपअप आ गया कि आपका शेड्यूल हो चुका है और वो आपको कॉल करेंगे जो आपने टाइम दिया है यहाँ पर यहाँ पर। तो ये इनका एक अपडेट भी कह सकते हैं आप। और मैंने पहले कभी किया था लगभग 2017-18 में, तब ऐसा कुछ नहीं था। तो चलिए और होम पेज के बारे में आगे बढ़ते हैं। ऐसे आप कॉल बुक कर सकते हैं अपने लिए, कस्टमर केयर आपको कॉल कर लेगा। सबसे पहली बात तो इसमें चलो ये हो गई जब मैं होम पेज बताने बैठा आपको। तो अब होम पेज के लिए स्टार्ट करते हैं। आप ये देखिए होम पेज है पूरा। राइट हैंड साइड में आप अपने प्रोफाइल में जाइए। सबसे पहले यहाँ पे देखिए Accounts में आपको display name, pickup address, login detail, contact details आपको मिल जाएगी। यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और बैक चलते हैं। बैक चल के आपको दिखाता हूं कि कैसे अकाउंट मैनेजर, यहाँ पे अकाउंट मैनेजर है, मतलब कि इसका जो मैनेजर कोई किसी को आप बनाना चाहें जो हैंडल करे उसका हो गया। यहाँ पर बैंक डिटेल है, एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए ये है आपका राइट हैंड साइड में प्रोफाइल में जाके वेरिफिकेशन डन नीचे आ रहा है। यहाँ से आप दोबारा करना चाहें तो एडिट करके आपको प्रूफ देना होगा और चेंज हो जाएगा। फिर आगे देखिए बिजनेस डिटेल में वही जीएसटी वाली डिटेल सारी आपकी उठा लेता है वो। और जीएसटी की डिटेल उठाने के बाद आप उसको चेंज करेंगे तो आपको पहले जीएसटी में चेंज करना होगा, तब जाके यहाँ पर वो चेंज होगा। बिजनेस डिटेल जो जीएसटी में आपने किया हुआ है वही उठाएगा अपने आप ही, अपने आप ही वो उठा लेता है। और चेंज करना होगा आपको तो क्वेरी डालनी होगी, और कैसे चेंज करना है इसके वीडियो में वीडियो में ऑलरेडी बना चुका हूँ। तो अब आगे चलते हैं मैनेजर डिटेल, फिर बिजनेस डिटेल के बाद सेटिंग में, सेटिंग में आपको आ, प्रिंटर सेटिंग यहाँ पे हो गया, स्मार्ट, ये आप अगर इनसे कोई सर्विस लेते हैं तो यहाँ पर वो आप मैनेज कर पाएंगे। कैलेंडर की बात कर लेते हैं। कैलेंडर यहाँ पे आपको मिल जाता है जिसमें आपको वर्किंग आवर्स लिखने होते हैं, यहाँ पे आप लिख सकते हैं देखिए, और हॉलीडे सेटअप कर सकते हैं। और मैनेज मैनेज यूजर्स में देखिए आप अगर किसी को मैं कोई मैनेज करवा किसी से मैनेज करवा रहे हैं तो उसको आप देखिए एडमिन, ऑपरेटर, कैटलॉग मैनेजर, ये सब आप यहाँ पे उनकी पोजीशन लिख सकते हैं और शायद वो लॉगिन भी कर पाएंगे। तो यहाँ पे अगर ऐड करेंगे तो उनकी डिटेल्स उनको शो होंगी जब वो आपके इस पे जाके काम करेंगे।
मैनेजर पार्टनर देखिए, आपका कोई पार्टनर है तो उसके लिए है कैटलॉग मैनेजर, मतलब ओनर आप ही रहेंगे, मैनेजर जो एक्सेस करके आप करवा काम करवाना चाहें इस पे, तो वो एक्सेस आप इनको दे सकते हैं और उनकी पोस्टें आप डिसाइड कर सकते हैं। अब ये हो गया प्रोफाइल का हो गया पूरा क्लियर। अब ऊपर टॉप बार में आते हैं तो वेलकम के बटन पे दबाएंगे तो होम पेज ये खुल जाएगा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले बता देता हूँ, यहाँ पे आपके डिस्प्ले नाम आ जाएगा। यहाँ पे देखिए लिस्टिंग मैंने अभी नहीं की है, करूंगा तो आपको बताऊंगा। स्टोर डिटेल, बाकी सब बैंक डिटेल और जीएसटी ये सब वेरीफाई हो चुका है, तो यहाँ पर आपको ये सब देखने को मिल जाएगा। नीचे कुछ अपडेट्स आ रहे हैं, ये अपडेट आपको मिल जाएगा। यहाँ से आप कुछ भी जो अपडेट है वो आप उसके बारे में जान सकेंगे। अब लिस्टिंग में आते हैं, देखिए सबसे पहले लिस्टिंग आ गया। लिस्टिंग में आप माई लिस्टिंग करेंगे तो यहाँ पे आपको लिस्टिंग्स दिख जाएंगी। लिस्टिंग माने आपने प्रोडक्ट्स कितने डाले हैं वो उसकी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। और लिस्ट कैसे करना है वो भी आपको यहीं से करना होगा। एड प्रोडक्ट वगैरह सब कुछ यहीं पर से आपको करना होगा जो लिस्टिंग का है यहाँ पर। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ऑप्शन सब आपको दिख रहा होगा। इन्वेंट्री में आ जाते हैं। इन्वेंट्री माने कि एक साथ ही शायद अपलोड कर सकते हैं आप, यहाँ पे ऐसा कुछ है। और उसके बाद ऑर्डर आता है, ऑल ऑर्डर में जाइए, ऑर्डर डिफॉल्ट कैंसिल वो सब आ जाता है। यहाँ पे आ जाता है आपका पेमेंट, पेमेंट की डिटेल आ जाती है। यहाँ पे पूरा पेमेंट ओवरव्यू आ जाता है, लास्ट पेमेंट और कब आने वाली है आपको पेमेंट, वो सब चीज़ें, ठीक है। और यहाँ थोड़ा देखिए राइट हैंड साइड नीचे यहाँ पे अकाउंटिंग की सर्विस भी आपको देने वाली कंपनियां मिल जाती हैं, जो कि एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपये आपको मंथ का अकाउंटिंग वगैरह भी की सर्विस मिल जाती है और उसमें आप उनसे आप करवा सकते हैं। तो ये भी यहाँ पे ये एडवर्टाइजमेंट है, इन्होंने इनको पे किया होगा तो इस वजह से ये लोग यहाँ पर हैं, या तो उसका शायद अलग कुछ होता होगा कि प्रोफाइल बनाएं और आपको वो दिख रहे हैं, तो वहाँ से उन, उनसे आप सर्विस भी ले सकते हैं, आपकी इच्छा है। तो यहाँ पे पेमेंट देखिए, पेमेंट के और ट्रांजेक्शन वगैरह आ गए, ट्रांजेक्शन में आ गए, स्टेशनरी और स्टेटस में आ गए। तो ये यहाँ से पेमेंट के बारे में आपको सब कुछ पता चल जाएगा। आगे आता है ग्रोथ। ग्रोथ यहाँ पे आपको दिखेगी, जैसे आप आ, कोई भी वर्क करते हैं तो ये शायद ऑटोमेटिकली ही ये देखो आपको यहाँ पर ग्रोथ ये दिखाने को आपको हाजिर है। जितनी भी आपकी सेल होगी, उसके बाद जो है जो भी इंक्रीज हुआ है आपका सेल, उस हिसाब से यहाँ पे आपको ग्रोथ रेट वगैरह मिल जाएगी। उसके बाद आता है रिपोर्ट। तो रिपोर्ट में आपको क्या करना होगा, जो रिपोर्ट है ग्रोथ में देखिए रिटर्न का है, कई सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, कई सारे चीज़ें आपको मिल जाएंगी। अकाउंटिंग मैनेजमेंट, माई, सब कुछ यहाँ पे रिपोर्ट है। यहाँ पे आप रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं, मतलब आपको सेल परचेज और ये सब चीज़ों का है तो वहाँ से कर सकते हैं। एडवर्टाइजिंग, ये है मेन बात इसमें। एडवर्टाइजिंग का मतलब कि आपने कोई प्रोडक्ट डाला तो आप यहाँ पे एडवर्टाइज भी कर सकते हैं, जैसे गूगल पे कोई यूट्यूब वीडियोस अपनी अपलोड करके उसको एड लगाता है, किसी पोस्ट पे ब्लॉग को एडवर्टाइज करता है, मतलब एडवर्टाइजमेंट आप समझ रहे होंगे। तो आप कोई भी प्रोडक्ट अपलोड करते हैं, ये कैटेगरी है उनकी और उनके रेट लिखे हैं। अब इनका बता दूं आपको, सबसे ऊपर जो लिखा हुआ है सीपीसी, कॉस्ट पर, कॉस्ट पर ऐसा कुछ लिखा है, वो मैंने गूगल किया है तो आप देख सकते हैं। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप गूगल जरूर कर लिया करिए, क्योंकि सारे आंसर आपके, आप जो सोचते हैं अपने माइंड में वो सब ऑलरेडी हो चुका होता है। तो अभी मैं दिखाता हूँ, कॉस्ट पर ऐसा कुछ है तो वो, लेकिन अभी माइंड में नहीं आ रहा है, तो अभी देखो मैं कर रहा हूँ सर्च, तो अभी निकाल के सामने लाता हूँ। तो ये है, ये रेट्स है, मतलब ये जो क्लिक, हाँ कॉस्ट पर क्लिक इसकी फुल फॉर्म है। तो मैंने जब निकाली थी गूगल में तब मुझे पता चला था। अभी तो वीओ कर रहा हूँ, मतलब वॉइस ओवर कर रहा हूँ वीडियो का। तो कॉस्ट पर क्लिक है, तो इसका मतलब यह है कि आप जो प्रोडक्ट अपलोड करते हैं उस पर आप जो एडवर्टाइजमेंट लगाना चाहें उस पर लगा सकते हैं, और उसके बाद हर क्लिक का वो रेट है वहां पर, जो मैंने अभी आपको पीछे दिखाया था और दिख रहा था एडवर्टाइजमेंट में। तो देखिए what is CPC full form, देखिए कॉस्ट पर क्लिक डेफिनेशन इसकी होती है। तो यही सब चीजें हैं जो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे आप एड भी लगा सकते हैं अपने प्रोडक्ट की, और देखिए यहाँ पे वो रेट्स हैं सबके, क्लोथ का, इलेक्ट्रॉनिक का और इसका, ये सब चीज़ों का रेट है। तो इस रेट के हिसाब से आप उतना पैसा और लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो मैंने अभी आपको बताया अकाउंटिंग सर्विसेज वगैरह देते हैं, तो यहाँ पे वो डायरेक्ट खोल रहे हैं होम पेज से, डायरेक्ट यहाँ पे आपको लेके आएंगे कौन कितनी क्या सर्विस दे रहा है। अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं इनसे सर्विस अकाउंटिंग की और इन सब चीज़ों की। देखिए पार्टनर कुछ पार्टनर ऐसा करके कुछ है उसमें, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि आपको मिल जाएंगे। ये देखिए आपका अकाउंटिंग सर्विस वगैरह देते हैं ये लोग, तो यहाँ से आप अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। टैक्सेशन वगैरह का भी है, ऑडिट का भी है, कैंसिलेशन का भी है। तो बायर चार्ट है, यहाँ पे आप बायर क्वेश्चंस वगैरह पुटअप कर सकते हैं, वो आंसर देंगे आपको, तो यहाँ पे दिखेगा। और ये आई फिर से एक बार सबसे बड़ी बात, हेल्प। यहाँ पे आप या तो मैनुअल तरीके से चले जाइए, अपने आप को हेल्प कर लीजिए, या फिर कॉन्टेक्ट सेलर में चले जाइए। यहाँ पे आपको बेल आइकन की तरह दिख रहा है, यहाँ पे आता है नोटिफिकेशन। मैंने सारे बिजनेस डिटेल अपलोड कर दिए तो उसका नोटिफिकेशन आया है। तो यहाँ से आप देखिए मैनुअल तरीके से भी आप पढ़ सकते हैं सेलर लर्निंग लर्निंग सेंटर में, नहीं तो कॉन्टैक्ट सेलर सपोर्ट में भी क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से कर सकते हैं। देखिए लेफ्ट हैंड साइड में देखिए आस्क फॉर असिस्टेंस, ऑर्डर के लिए, डिलीवरी के लिए, पेमेंट के लिए, अकाउंट के लिए, इन्वेंट्री मैनेजमेंट के लिए, सेलर परफॉर्मेंस के लिए, इन सब के लिए आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद सब के आंसर आपको यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप एक बार पढ़ लीजिए। और अगर आपको पढ़ना नहीं आ रहा है इंग्लिश में तो आप उसको गूगल पे पेस्ट कर के यहाँ से कॉपी करिए। और जैसे मैंने अभी सीपीसी का निकाला, गूगल पे गए, गूगल पे इंग्लिश टू हिंदी कर लीजिए। उसके बाद इंग्लिश टू हिंदी करने के बाद आपको वहाँ पे समझ आ जाएगा। और उसके बाद वो क्या कहना चाह रहे हो आप और क्या कहना चाह रहा है अमेज़न सेलर का ये वेबसाइट, वो आपको समझ आ जाएगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप अकाउंट स्टेटस में गया तो यहाँ पे चलिए पेमेंट में जाता हूँ तो पेमेंट में देखिए वो ये देखिए कैसे हम अपडेट कर सकते हैं बैंक डिटेल। तो यहाँ पे सारे स्टेप बाय स्टेप आपको हेल्प में जाएंगे तो लिखा हुआ है। तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा प्रॉब्लम आपको होने वाली है। बाकी ये सबसे ज़्यादा बड़ी बात जो है और जो अपडेट है वो है कि कॉलिंग वाला जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। तो यहाँ से आप देखिए एक बार फिर दिखा दिया मैंने, यहाँ से आप जा सकते हैं और हेल्प में, हेल्प के बाद कॉन्टैक्ट सेलर सपोर्ट में, और उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं ये सारे ऑप्शन आपके पास हैं एडवर्टाइजिंग के और ये सब यहाँ से आप कर सकते हैं। कॉल भी अरेंज करवा ही सकते हैं, होम पेज से आपको कॉल करने के लिए मिल ही जाएगा। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, कुछ नहीं, लिस्टिंग करिए, ऑर्डर आए प्लेसमेंट दीजिए। तो यही चीज़ है। पूरा होम पेज मुझे लगता है आपको समझ आ गया होगा कि flipkart seller का होम पेज क्या है। उसके बाद कर दे रहा हूँ मैं लॉग आउट, और इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। नमस्कार।